नमस्ते दोस्तों, अभी हम उस जगह पर मौजूद हैं विभूतिपुर में, जहां से लड़की को उठाया गया था दरिंदों के द्वारा और उठा करके उसके साथ गैंग रेप किया गया था। सबसे पहले आप एक तस्वीर देखिए, ये है सिंघिया घाट रेलवे स्टेशन। ये जो पूरा सीन आप देख रहे हैं, और उधर प्लेटफॉर्म है पूरा एक नंबर और इधर है दो नंबर। और सामने आप देख रहे होंगे कि एक पार्क बना हुआ और कहीं ना कहीं इस पार्क में हमेशा लोगों की आवाजाही रहती है और काफी अच्छा पार्क है। और इसी के सामने दोस्तों देख रहे हैं कि पार्क से एक रास्ता जो है इस तरफ आई है जो यहाँ स्टेशन पर आ जाती है। तो लड़की जो है ना वो एक दुकान में काम करती थी और उसी दुकान में काम करके उसका रोजी रोटी चलता था। और लड़की के मुताबिक लड़की जब शाम को अंधेरा हो चुका था और वो पार्क पार करके वो जो भमरा वहां आपको दिख रहा है वहां से इस स्टेशन की तरफ आ रही थी। यहाँ पे बोगी लगा हुआ था। इससे क्या हुआ कि दूसरे तरफ ज्यादा लोग रहते हैं स्टेशन पे, उनको नजर नहीं आया कि इस साइड क्या हो रहा है और अंधेरा का फायदा उठा करके वो जो भमरा आप देख रहे हैं दोस्तों, वहां पर लड़की को मुंह में कपड़ा ठूस दिया गया और तीन लोग थे और लड़की के मुंह में कपड़ा ठूस करके, और काफी अंधेरा था और लोग नहीं के बराबर थे क्योंकि एक नंबर प्लेटफॉर्म पर ऐसे छोटे स्टेशन पे ज़्यादा लोग रहते हैं। आपको सीधा तस्वीर में दिखाएं तो ये देखिए वो पार्क है और यहाँ पे भमरा है। लड़की बताई है कि इसी जगह से इसको उठाया गया था और आपको ले चलते हैं उस जगह पर दोस्तों जहां पर उसके साथ गैंग रेप किया गया था। लड़की के मुताबिक तीन रेपिस्ट थे और तीनों का घर भी हम आपको दिखाने का कोशिश करेंगे, यहीं बगल के थे। और सबसे बड़ी बात यह हुई कि लड़की जब किसी तरह से जान बचा के घर पहुंची तो उनके टोला के लोगों ने आकर के यहाँ पर एक मुकेश नाम का रेपिस्ट था, उसको उठा करके अपने घर पे ले गए कि कानून के हवाले करेंगे। लेकिन दबंगई का ये नज़ारा था कि उस दलित मासूम बच्ची से बलात्कार करने वालों के लिए उसके समाज के कुछ लोग जा करके जबरन आरोपी को, रेपिस्ट को वहां से खींच लेते हैं लड़की के घर से, जहां पे पकड़ के रखा हुआ था। और दोस्तों मारपीट भी होती है, धमकी भी दिया जाता है। और इतने सारे सीन के बाद आप दोस्तों समझिए कि ये सिंघिया घाट है, स्टेशन पर आप लोग जब आते होंगे देखते होंगे। अभी जिस रास्ते से जा रहे हैं दोस्तों, इसी रास्ते से लड़की को ले जाया गया था और थोड़ा आगे है वहाँ पे जंगल है, हम आपको दिखाने की कोशिश करेंगे।
और दिखाने का मकसद यही है कि ऐसे चहल पहल वाले जगह पर स्टेशन के पास पार्क है, बगल में पुलिस स्टेशन है, और सोचिए किसी मासूम दलित बच्ची को उठा करके दबंग लोग गैंग रेप कर देता है। और दोस्तों, गिरफ्तारी के नाम पर एक आरोपी को गिरफ्तार किया गया है, उसका नाम मंटून है, और दो आरोपी कहीं ना कहीं फरार है। और बहुत ही जघन्य कांड हुआ है, लड़की काफ़ी डरी सहमी हुई है और हम उधर ही चल रहे हैं जहाँ पे लड़की के साथ बर्बरता हुई थी और जहाँ से लड़की जान बचा करके भागी थी। और ये विभूतिपुर में इधर दो तीन चार महीने में दूसरी घटना है जहाँ पर लड़की के साथ सामूहिक दुष्कर्म किया गया। और अभी थाना प्रभारी से बात हुई थी, वो बता रहे थे कि जल्दी हम पकड़ लेंगे सारे आरोपी को, लेकिन जल्दी का क्या मतलब होता है, जल्दी का मतलब एक घंटा या एक महीना, ये नहीं बताए। खैर खैर हम लोग अपनी तरफ से आवाज़ उठाते हैं ताकि कहीं से भी जो दबंग परिवार के लोग इस दलित बच्ची के साथ बलात्कार किए हैं, ये मामला कहीं से भी दबे नहीं, कहीं से भी कंप्रोमाइज़ नहीं हो और कहीं से भी इसमें पुलिस के द्वारा जो है सो इस मामले को दबाने की कोशिश नहीं की जाए। वीडियो बनाने का यही उद्देश्य है, आप सब लोग शेयर कीजिए। और आप देख रहे हैं कि ट्रेन कितनी लंबी लगी हुई है और इस वजह से इस पार क्या हो रहा है, देखिए इधर इधर देखिए, अब यहाँ से जो है सो घर खत्म हो गया, पूरा जंगल है, कुछ घर था, आरोपी का घर भी इसी मोहल्ला में है जो आप घर देख रहे हैं। और यहाँ पे देखिए आप घर खत्म हो गया, यहाँ से जंगल स्टार्ट हो जाता है और इधर ट्रेन लगा हुआ है, उधर से आदमी देख नहीं सकता था। इसी वजह से यहाँ से उठा करके तीन लड़का मुंह में कपड़ा ठूस करके, और सामने जंगल है, हम आपको ले चलते हैं, वहां पर ले जा करके रेप किया। लड़की ने बताया कि दो लड़का उसके साथ बारी बारी से, और तीसरा जो था कहीं ना कहीं उसका सहयोग कर रहा था या फिर वीडियो बन रहा था। अभी थाना प्रभारी से पूछे कि वीडियो भी बना है तो वो इस चीज़ से मना किए, लेकिन कहीं ना कहीं दोस्तों जो एक के बाद एक गैंग रेप की घटना हो रही है, इससे क्षेत्र में रोसड़ा अनुमंडल में कहीं ना कहीं जो कमजोर तबके के लोग हैं और लड़कियों के अभिभावकों के मन में एक खौफ और डर पैदा हो गया। लोग कहीं ना कहीं अब अपनी लड़की को घर से बाहर भेजने में डर रहे हैं। पुलिस व्यवस्था पूरी तरह से फेल है लोगों के मन में कानून के प्रति विश्वास पैदा करने में, क्योंकि देखिए ना कि रोसड़ा के बगल में सटा हुआ राजा सिंह बलात्कार किया एक नाबालिग लड़की का, और उसको भागने का पूरा मौका दिया गया पुलिस के द्वारा। उसको ये कह सकते हैं कि परिवार वाला जैसा आरोप लगा रहे हैं कि राजा सिंह को भगा दिया गया पुलिस के द्वारा। और सोचिए कि जब जहां पे डीएसपी साहब बैठते हैं, रोसड़ा थाना है, वहां से कोई इतना बड़ा दबंग आदमी भाग जाए और कोई कुछ नहीं करे, ये कहीं ना कहीं ये कहीं ना कहीं जो है आ, पुलिस की विफलता है और ये संलिप्तता है। अब आपको दिखाते हैं, ये आप दोस्तों ये देखिए, ये हो गया सिंघिया घाट स्टेशन, अब खत्म यहाँ पे प्लेटफॉर्म हो चुका है। हाँ और आपको दिखाते हैं, अब यहाँ से एक पतली पगडंडी जाती है उधर जंगल की ओर। थोड़ा सा हम लोग आने का कोशिश करते हैं और आपको दिखाते हैं कितना सुनसान जगह है। अभी देखिए दोपहर थोड़ा सा धूप निकला हुआ है, फिर भी यहाँ पे एकदम सुनसान और डरावना जैसा लग रहा है। और इस, इसी चीज़ का फ़ायदा उठाया जो अपराधी थे और ये जो पग, पगडंडी देख रहे हैं इस जंगल में चला जाता है। और जंगल के इधर देखिए वो स्टेशन है, इधर घर उर खत्म हो गया है। सबसे बड़ी बात यह है कि बलात्कार लड़की के साथ नहीं हुआ है, यहाँ के कानून व्यवस्था के साथ बलात्कार कर रहा है आरोपी लोग, और एक के बाद एक बलात्कार की घटना हो रही। अब एक चीज देखिएगा तो आप कहीं ना कहीं डर जाइएगा, सहम जाइएगा। ये देखिए जंगल में आके बस इसी जगह पे, यहाँ पे जो स्पॉट है जहाँ जितना हम लोग को बताया गया है, ये देखिए। अब इस जंगल में देखिए कि दोस्तों ये दिन में भी यहाँ पे रात जैसा लग रहा है, और इसी जगह पे गैंग रेप हुआ था लड़की के साथ। और सोचिए कि यहाँ पे लड़की चीख चिल्ला रही होगी, कोई सुनने वाला तक नहीं होगा। चारों तरफ अंधेरा गुफा जैसा लग रहा है और काफी डरावना सीन है। यहाँ पे तो लोग अकेले आए तो डर जाए। सोचिए छोटी सी मासूम बच्ची और तीन तीन दरिंदा उसके साथ उस, उसकी इस्मत को, इज्जत को रौंद रहे थे। कितनी डरी सहमी होगी वो लड़की और किस तरह से इस जंगल से, इस गुफा से जान बचा करके रात में भागी होगी। और दोस्तों बहुत ही ज़्यादा ये डरावना जगह लग रहा है और इस जगह का सन्नाटा होने का फायदा आरोपी लोग उठाया। अब यहाँ से दिखाते हैं आपको जगह। उधर देखिए स्टेशन है और इधर पूरा जंगल है। इधर अब घर खत्म हो गया, उधर स्टेशन है, एक पगडंडी आती है। उधर देखिए अंतिम घर उधर है और वो सब घर जो देख रहे हैं उसी में से आरोपी का एक घर। सवाल ये है कि स्टेशन जहां पे चौबीसों घंटा लोग आते जाते रहते हैं, वैसे जगह से किसी लड़की को उठा करके, दलित नाबालिग लड़की को उठा करके बलात्कार कर लेना संभव है तो सोचिए दोस्तों कि विभूतिपुर थाना के ऐसे जगह पर, सुनसान गांव में, सुदूर गांव में, दूर के गांव में क्या स्थिति होगी और कानून का कितना ज्यादा लोगों में खौफ होगा, ये आप समझ सकते हैं।
एक के बाद एक बलात्कार की घटना हो रही है, लेकिन अपराधियों की गिरफ्तारी नहीं के बराबर हो रही। सोचिए दोस्तों, कितना थाना है रोसड़ा अनुमंडल में, हसनपुर, बिथान, शिवाजी नगर, विभूतिपुर, रोसड़ा, और गिरफ्तारी अगर चाहे पुलिस तो निश्चित रूप से कर सकती है। बहुत सारा तरीका होता है आरोपी के भाग जाने के बाद भी, लेकिन कहीं ना कहीं आरोपी को गिरफ्तार नहीं करके, कहीं ना कहीं खाना पूर्ति करके दूसरे उपद्रवी और शैतान लोगों के मन में ये डाल दिया गया है कि तुम बलात्कार करो, पुलिस यहाँ पकड़ेगी नहीं, कुछ होगा नहीं, जिसका नतीजा हुआ कि एक 16 साल की बच्ची की इज्जत आबरू लूट ली गई इस विभूतिपुर थाना में, और ये सिंघिया घाट स्टेशन के जस्ट पीछे में उधर ट्रेन है और यहाँ पर बलात्कार हुआ है। और उधर जो उंगली का देख रहे हैं ना, उधरे थाना है और इधर जो है सो पूरा सिंघिया मार्केट है, सिंघिया घाट का। तो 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 दोस्तों सोच सकते हैं कि सुदूर जगह पे कैसे होता होगा। अब सवाल मेरा ये है कि जब राजा सिंह बलात्कार करता है रोसड़ा में, डीएसपी साहब के नाक के नीचे में, पूरा दिन का समय रहता है पुलिस के पास उसको पकड़ने के लिए, लेकिन पुलिस उसको गिरफ्तार नहीं करती है। पूरा पूरा दलित टोला डरा हुआ सहमा हुआ रहता है, क्योंकि पॉलिटिकल पावर, पॉलिटिकल अप्रोच। और दोस्तों एक चीज ऐसी बात है, आपको बताएंगे, आप इस चीज को नोटिस कीजिएगा कि राजा सिंह जो बलात्कार किया उस मामले में लड़की को बरामद किया गया दिन में ही, आप लोगों के सहयोग से केस भी दर्ज हुआ दिन में ही, महिला था ये, और मेडिकल के लिए भी भेजा गया दिन में ही। लेकिन आप देखिए कि, कि जितना अखबार वाले हैं रोसड़ा में, एक पेपर वाले को छोड़ करके किसी ने इस खबर को प्रकाशित नहीं किया। इसमें खबर बन सकता था कि फलाने रोसड़ा थाना क्षेत्र में बलात्कार की घटना आई है, जिसमें राजा सिंह पर आरोप लगाया गया है पेपर के भाषा में, जिसमें एक प्राथमिकी दर्ज की गई है। लेकिन दोस्तों ये खबर छपी नहीं, पेपर वाले भी मैनेज होते हैं। दोस्तों एक स्कूल वाला है रोसड़ा में जो विज्ञापन देता है पेपर वालों को, और उस वो स्कूल वाला हमको भी फोन किया था मैनेज करने के लिए, लेकिन हम नहीं हुए। लेकिन पेपर वाला सबको विज्ञापन देता है, जिसमें आप देखते हैं कि स्कूल का फोटो वोटो छपल रहता है। उस विज्ञापन के बोझ तले, कर्ज तले पेपर वाले दबे होते हैं, और उनमें इतना दम नहीं है कि किसी सच्चाई को, किसी दरिंदे की सच्चाई को उजागर कर सके। यह है न्यूज़पेपर की हकीकत, जो आपने देखा होगा कि रोसड़ा रेप कांड, राजा सिंह जो रेप किया, उस मामले को पेपर में जगह नहीं दी गई, एक पेपर में छोटा सा छपा था। ये हम कहना चाहते हैं कि जो पेपर आप लोग पढ़ते हैं ना, वो सब विज्ञापन लेता है, स्कूल वाला, कोचिंग वाला, गुंडा, माफिया, नेता, विधायक, और कहीं ना कहीं जब उसके द्वारा कुकर्म किया जाता है तो उसको छिपाया जाता है। यही चीज दिखा था पेपर में। अगर सोशल मीडिया नहीं होता, अगर आप लोग नहीं होते तो रोसड़ा वाला मामला हो, चाहे विभूतिपुर वाला मामला हो, चाहे सिंघिया वाला मामला हो, चाहे सिंघिया में एक गांव में जो एक गैंगरेप वाला मामला हो, एक मामले में भी न तो गिरफ्तारी होती, न पेपर के किसी पन्ने में दिखता और न ही कोई कार्रवाई होती, न ही लड़की को न्याय मिलता। सोचिए दोस्तों, जिस मामले को नेशनल मीडिया में कहीं ना कहीं आज तक जैसे चैनल ने उसको प्रकाशित करने का काम किया, लेकिन रोसड़ा के पेपर वाले ने उसको नहीं छापा क्योंकि आरोपी से संबंधित आदमी उसको विज्ञापन देता था। यही चीज दिखा रहे थे दोस्तों कि स्टेशन के ठीक पीछे में बलात्कार हुआ बच्ची के साथ और अभी तक आरोपी सब फरार है। कहा जा रहा है कि एक आरोपी गिरफ्तार किया गया है, लेकिन ऑफिशियल कोई स्टेटमेंट नहीं आया है। तीन लड़कों ने मिलकर के बलात्कार किया था और एक के बाद एक के बाद एक बलात्कार की घटना हो रही है और कहीं ना कहीं विपक्ष जो है वो चुप है, घर में बैठा हुआ है, मौन है। आम लोग चुप है, हम लोग हल्ला कर रहे हैं आप लोगों के सहयोग से। निश्चित रूप से आने वाले समय में अगर इसी तरह का रवैया रहा तो कानून पर से आम लोगों का भरोसा उठ जाएगा और शाम के बाद एक भी लड़की या महिला सड़क पर दिखाई नहीं देगी। बहुत बहुत धन्यवाद।